हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 31 करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है गणित। ये वर्कशीट 15 नवंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, घन संख्याओं का घनमूल। आज हम घन संख्याओं का घनमूल तथा उनका दैनिक जीवन में उपयोग के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले घनमूल का अर्थ समझते हैं। घनमूल का शाब्दिक अर्थ है घन का मूल। घन संख्या जिस संख्या से प्राप्त होती है, मुख्य रूप से घनमूल निकालना संख्याओं के घन निकालने की विपरीत विधि है। जैसे कि फोर का घन चौंसठ होता है तो चौंसठ का घनमूल फोर है। तो देखो क्या कहा गया है बेटा कि घनमूल निकालना मतलब कि जिस संख्या का घनमूल निकालना है उसका विपरीत है। जैसे कि हम अगर फोर की क्यूब करते हैं, फोर का मतलब कि फोर गुना फोर गुना फोर, तो इसका आंसर हो जाता है चौंसठ। तो ये हो जाएगा चार की घन। लेकिन चौंसठ का अगर घनमूल निकालना है तो उसका आंसर हो जाएगा चार। देखिए आगे क्या लिखा गया है बेटा, अभाज्य गुणनफल विधि द्वारा सात सौ उनतीस का घनमूल ज्ञात करना। देखो सात सौ उनतीस का घनमूल ज्ञात करना है तो पहले हमें इसके गुणनखंड करने होंगे। हम इसी तरह से गुणनखंड करते हैं ना, तो इस तरह हमें गुणनखंड करने होंगे। तो इसका आंसर क्या आएगा, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन गुना तीन गुना तीन। ठीक है, तो बेटा हमने पिछली वर्कशीट में आपको देखा था कि ट्रिपलेट हम यूज़ करते हैं, शायद आपको याद होगा हमने पिछली वर्कशीट में किया था कि ट्रिपलेट। तो यहाँ पे दो ट्रिपलेट बन रहे हैं, थ्री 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 और थ्री थ्री थ्री। तो एक ये ट्रिपलेट हो गया, एक ये ट्रिपलेट हो गया। तो हमारा आंसर क्या है, थ्री गुना थ्री। तो आंसर क्या आया, नौ। तो सात सौ उनतीस किसका गुण, किसका घनमूल होगा बेटा, नौ का। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, नौ। नेक्स्ट देखिए लिखा है सत्ताईस। देखो सत्ताईस, सत्ताईस का घनमूल कितना है, तीन। सत्ताईस का घनमूल कितना है, तीन। लेकिन तीन का घन कितना है, सत्ताईस। यहाँ पे ये बात कही गई है कि देखो हमने यहाँ पे क्या किया गया है, देखो इस तरह से लिखा गया तीन, ओ सॉरी बेटा, तीन गुना तीन गुना तीन कितना होता है, सत्ताईस। तो सत्ताईस किसका घन है, तीन का घन है सत्ताईस। और सत्ताईस का घनमूल कितना है, एक पेयर बन रहा है इसलिए तीन। ठीक है, एक ट्रिपलेट बन रहा है ना यहाँ पे। इसी तरह एक सौ पच्चीस का दिया गया है यहाँ पे कि एक सौ पच्चीस माइनस एक सौ पच्चीस का घनमूल कितना है, माइनस पाँच। इसका हम गुणनखंड निकालेंगे और गुणनखंड निकाल के जो हमारा ट्रिपलेट बनेगा वो हमारा घनमूल हो जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन से करेंगे तो बेटा हमें बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। दैनिक जीवन में घनमूल का उपयोग। राम के पास एक घनाकार गिफ्ट है जिसका आयतन 512 सेंटीमीटर है। वह इस गिफ्ट की भुजा की लंबाई बिना भुजा को मापे हुए ज्ञात करना चाहता है, मतलब इसकी लंबाई ज्ञात करना चाहता है बिना भुजा को नापे हुए। तो 512 का हम अभाज्य गुणनफल करते हैं। देखो कितना आएगा, एक ट्रिपलेट हमारा यहाँ बन गया, एक ट्रिपलेट हमारा यहाँ बन गया, तीसरा ट्रिपलेट हमारा यहाँ पे बन गया। तो हम क्या करेंगे, इनको गुना कर देंगे ट्रिपलेट को, तो जो इसका घन आएगा, जो इसका घनमूल आएगा पाँच सौ बारह का, वो क्या हो जाएगी, एक भुजा हो जाएगी। तो आंसर क्या आ जाएगा, आठ। बेटा थोड़े से कंफ्यूज हो कोई बात नहीं, थोड़ी प्रैक्टिस करोगे इन क्वेश्चंस की तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा। देखो घन निकालना, घनमूल निकालना तो बहुत आसान है। देखो देखो क्या कहा गया है, इन संख्याओं उन संख्याओं को लिखिए जिनकी संख्याओं का यह घनमूल है, मतलब हमें यहाँ पे इनके घन निकालने हैं कि चार का घन कितना है। लेकिन इन संख्याओं में क्या करना है, इनका हमें घनमूल निकालना है, मतलब कि ये किन संख्याओं की घन है, हमें ये निकालना है कि ये किन संख्याओं की घन है। थ्री फोर थ्री किस संख्या का घन है, हमें ये निकालना है। तो आइए ये सिक्स क्वेश्चन दिए हैं, इनको हम सॉल्व करते हैं बेटा। तो देखते हैं बेटा, सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन थ्री फोर थ्री का घनमूल निकालना है हमको। देखो जब थ्री फोर थ्री का हम पहले गुणनखंड निकालेंगे, गुणनखंड करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले इसको सात से डिवाइड करते हैं तो फोर्टी नाइन आता है। जब फोर्टी नाइन को फिर सात से डिवाइड करते हैं सात आता है, फिर सात को सात से क्या बनाया, तो देखो हमारा यहाँ पे एक ट्रिपलेट बन गया सेवन वन सेवन, है ना, सेवन सेवन सेवन। तो ये ट्रिपलेट का एक नंबर हम लेंगे सेवन, तो इसका घनमूल कितना हो जाएगा सेवन, इसका घन कितना घनमूल कितना हो जाएगा सेवन। तो हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि सेवन का घन कितना है थ्री फोर थ्री। देखो यहाँ पे हम ट्रिपलेट ले रहे हैं, एक ट्रिपलेट में से एक नंबर लेंगे, सेवन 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 ने हमने लिया सेवन, ठीक, तो ये सेवन इसका आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए क्या कहा गया नेक्स्ट क्वेश्चन में, three three seven five, three three seven five. देखो फाइव है तो सबसे पहले हम फाइव से डिवाइड करते हैं, सिक्स सेवन फाइव आता है, फिर फाइव से डिवाइड करते हैं, फिर वन थ्री फाइव आता है, फिर फाइव से किया ट्वेंटी सेवन आया, फिर थ्री से डिवाइड किया नाइन आया, फिर नाइन को थ्री से किया थ्री आया। तो देखो एक ट्रिपलेट हमारा यहाँ पे बन रहा है और एक ट्रिपलेट हमारा यहाँ पे बन रहा है। देखो एक फाइव वाला ट्रिपलेट बना और एक थ्री वाला ट्रिपलेट बना। तो फाइव से हमने फाइव ले लिया, थ्री से हमने थ्री ले लिया और इन दोनों को मल्टीप्लाई किया। जब इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो आंसर कितना आया फिफ्टीन। तो ये किसका घनमूल है बेटा, फिफ्टीन का। किसका इसका घन किसका घनमूल है बेटा, three three seven five fifteen का। ये हमारा आंसर हो जाएगा। आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा आपको बड़ा लगेगा क्वेश्चन, बट है इतना मुश्किल नहीं है। देखो one three eight two four, one three eight two four को जब हमें क्या करना है, इसका घनमूल निकालना है, तो हम इसके गुणनखंड करेंगे। देखो जब पहले टू से डिवाइड किया, फिर टू से डिवाइड किया, फिर टू से हमने इसे डिवाइड किया, फिर हम इसे थ्री से डिवाइड करेंगे। जब हम देखेंगे कि इस तरह से हम बार बार इसके गुणनखंड निकालते हैं, देखो बहुत ज़्यादा गुणनखंड आ रहे हैं ना इसके, तो बार बार डिवाइड हो रहा है, उसको गुणनखंड आते जा रहे हैं उतने ही। तो देखो कितने ट्रिपलेट बन रहे हैं हमारे पास में, एक ट्रिपलेट ये बन गया, एक ट्रिपलेट ये बन गया, एक ट्रिपलेट ये बन गया और एक ट्रिपलेट यहाँ पे ये बन गया। तो क्लास में थ्री वन भी आ जाएगा बेटा, ठीक है। जब ये हमारे ट्रिपलेट बन गया तो हमारा आंसर क्या होगा, देखो यहाँ से हमने दो ले लिया, यहाँ से भी हमने दो ले लिया, यहाँ से भी हमने दो ले लिया और यहाँ से हमने थ्री ले लिया। तो क्या बचा देखो दो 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 और तीन। तो हमारा जब इनको गुणनखंड करेंगे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ तिया तो एक सेकंड बेटा, आठ तिया चौबीस, तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। यहाँ पे देखो बेटा थोड़ा सा ध्यान से, थोड़ी प्रैक्टिस के साथ करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बेटा, सिर्फ थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है, ठीक है। देखिए इन चीज़ तो बेटा ये क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से आप समझ लीजिए अच्छे से। और अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देख लीजिए इसको अच्छे से। अब हम करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि समझना जरूरी है बेटा। देखो किस तरह गुणनखंड निकालना है, हम पिछली से पिछली वर्कशीट में दो तीन वर्कशीट में समझ चुके हैं कि किस तरह गुणनखंड निकाले जाते हैं। तो उनको बस गुणनखंड निकालने की प्रैक्टिस कीजिए। बस वो क्या करना है, दो से डिवाइड ही करना है, फिर जो नंबर आए उसे दो से डिवाइड करके देखो, फिर जो नंबर आए उसे दो से डिवाइड करते करके देखो, ऐसे ऐसे करते जाओ, नंबर बढ़ाते जाओ। जैसे कि लास्ट में हमने थ्री से डिवाइड किया और फिर आपको क्या करना है, ट्रिपलेट बना देना है। ट्रिपलेट बना के उनमें से एक एक नंबर को ले लेना है और उनको मल्टीप्लाई करके आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा, one seven two eight, one seven two eight को सबसे पहले टू से डिवाइड करेंगे, एट सिक्स फोर आएगा, फिर टू से डिवाइड किया फोर थ्री टू आएगा, फिर टू से किया सिक्स टू वन सिक्स आएगा, फिर टू से किया वन जीरो एट आएगा, फिर टू से किया फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर को जब टू से किया ट्वेंटी सेवन। अब हम थ्री ले लेंगे क्योंकि टू से डिवाइड नहीं होगा, थ्री लिया नाइन आया, थ्री आया, वन आया। अब हम इनके ट्रिपलेट बनाते हैं, एक ये हमारा ट्रिपलेट बन गया, एक ये ट्रिपलेट बन गया और एक ये ट्रिपलेट बन गया। देखो हमने लिखा टू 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 मल्टीप्लाई, एक ये ट्रिपलेट बन गया और एक ये ट्रिपलेट बन गया। इनमें से एक एक नंबर ले लो, यहाँ से टू लिया, यहाँ से ट्रिपलेट में से एक नंबर लेना, ट्रिपलेट मतलब कि वो एक को शो करेगा, रिप्रेजेंट करेगा। और ये हमारा थ्री, तो two multiply two multiply three, answer क्या आ गया ट्वेल्व, ट्वेल्व हमारा आंसर हो गया। ठीक है स्टूडेंट, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या, तो आइए करते हैं बेटा क्वेश्चन। देखिए फोर को जब हमने थ्री टाइम मल्टीप्लाई किया कितना आंसर आया सिक्सटी फोर। फोर को जब थ्री टाइम मल्टीप्लाई किया फोर मल्टीप्लाई फोर सिक्सटी फोर आया। इसी तरह टेन को जब मल्टीप्लाई करेंगे three time, ten multiply ten, ten multiply ten कितना आएगा थाउजेंड, ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, सिक्स को, सिक्स को हमें थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना है, six multiply six multiply six, तो कितना आंसर आएगा टू वन सिक्स, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है थर्टीन, थर्टीन को जब हम थ्री टाइम मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टीन को हमने क्या किया बेटा मल्टीप्लाई करना है थ्री टाइम। फर्स्ट हमने इसको इस यहाँ से मल्टीप्लाई किया, फिर यहाँ से मल्टीप्लाई किया, कितना आंसर आ जाएगा टू वन नाइन सेवन। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम नाइनटीन को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना है, नाइनटीन को नाइनटीन से, फिर नाइनटीन को नाइनटीन से, तो आंसर क्या आएगा सिक्स एट फाइव नाइन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, जब हम एट को मल्टीप्लाई करते हैं, एट का हमें क्या निकालना है, घनमूल निकालना है, तो एट को जब एट से मल्टीप्लाई किया, उसके बाद फिर एट से मल्टीप्लाई किया, आंसर क्या आ जाएगा फाइव वन टू, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.